हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Bankwala में। दोस्तों, हम अपने चैनल पर आपको ग्रामीण बैंक सीरीज के अंतर्गत देश के सभी तैंतालीस ग्रामीण बैंकों के बारे में डिटेल जानकारियां प्रदान कर रहे हैं। इससे पिछले वीडियो में हमने आपको मध्यांचल ग्रामीण बैंक के बारे में बताया था और आज के वीडियो में आपको हम बताएंगे छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक के बारे में। तो चलिए जल्दी से जान लेते हैं आज के वीडियो में आपको क्या क्या जानकारियां मिलने वाली हैं। आज के वीडियो में सबसे पहले आपको मिलेगी शॉर्ट हिस्ट्री ऑफ छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक, उसके बाद total business, total number of branches, name of district, total number of employees, head office, chairman, sponsor bank, ownership, IFSC code, balance check number, ATM and customer care number, important financial parameters. और आज के वीडियो में हम आपको मोबाइल बैंकिंग और नेट बैंकिंग के बारे में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले
सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल Bankwala को और दबाएं बेल आइकन का बटन हिंदी में बैंकिंग से जुड़ी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
आइए सबसे पहले जानते हैं शॉर्ट हिस्ट्री ऑफ छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक। छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक की स्थापना दो नौ दो हजार तेरह को हुई थी। ये छत्तीसगढ़ स्थित एकमात्र क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक है। वर्तमान छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक का प्रायोजक बैंक भारतीय स्टेट बैंक है और इसका हेड ऑफिस छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में स्थित है। ये छत्तीसगढ़ के सभी जिलों में अपनी सेवाएं प्रदान कर रहा है। बैंक में तकनीक आधारित सभी सुविधाएं, mobile banking, DBT, IMPS, internet banking आदि सभी उपलब्ध हैं और इसके ग्राहकों की संख्या पैंसठ लाख है। अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं टोटल बिजनेस ऑफ छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक। इकतीस तीन दो हजार बाईस के लेटेस्ट आंकड़ों के अनुसार अगर बैंक के व्यवसाय की बात की जाए तो बैंक का टोटल बिजनेस अठारह हजार आठ सौ तेईस पॉइंट नब्बे करोड़ रुपए हो गया है, जिसमें टोटल डिपॉजिट तेरह हजार छह सौ ग्यारह करोड़ और टोटल एडवांस पाँच हजार दो सौ ग्यारह करोड़ है। पिछले वित्त वर्ष में बैंक ने सत्ताईस पॉइंट पचास करोड़ का मुनाफा अर्जित किया है। वहीं अगर बैंक के एनपीए की बात करें तो ग्रॉस एनपीए 2.56% है और नेट एनपीए की बात करें तो ये 0.83% है। अब बात करते हैं ब्रांच नेटवर्क ऑफ छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक। दो नौ दो हजार तेरह को बने छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक के ब्रांच नेटवर्क की बात करें तो इसकी कुल ब्रांचों की संख्या 614 है, जिसमें rural branches 475, semi urban branches 87, urban branches 38 और मेट्रो ब्रांचेस 14 हैं। बैंक की 93% ब्रांचेस रूरल सेमी अर्बन क्षेत्रों में स्थित हैं और ये छत्तीसगढ़ के सभी बत्तीस जिलों में फैली हुई हैं। अब बात करते हैं एरिया ऑफ ऑपरेशन। छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक के एरिया ऑफ ऑपरेशन की बात करें तो ये छत्तीसगढ़ के सभी बत्तीस जिलों में अपनी सेवाएं प्रदान कर रहा है। इन जिलों के नाम अगर आपको जानने हैं तो आपको हमारी वेबसाइट W W dot Indian P S U bank dot in पर दिए गए Article में जाना होगा, क्योंकि अगर हम यहाँ नाम आपको बताएंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और पोस्ट का लिंक आपको टॉप कमेंट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बैंक के क्षेत्रीय कार्यालयों की बात करें तो इसके क्षेत्रीय कार्यालयों की संख्या दस है। अब बात करते हैं total employees of Chhattisgarh Rajya Gramin Bank. उन्नीस जनवरी दो हजार को लगाए गए एक आरटीआई के जवाब में बैंक ने बताया है कि 19 एक 2022 को बैंक में कुल कर्मचारियों की संख्या दो है, जिसमें ऑफिसर्स 1101 और ऑफिस असिस्टेंट आठ हैं और ऑफिस अटेंडेंट की कुल संख्या 99 है। अब बात करते हैं हेड ऑफिस की। हेड ऑफिस की बात करें तो ये छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में स्थित है और हेड ऑफिस का एड्रेस है सुंदर नगर, महादेव घाट रोड, छत्तीसगढ़। ईमेल और वेबसाइट आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। अब बात करते हैं चेयरमैन की, तो बैंक के चेयरमैन श्री आई के गोहिल हैं। इनके अलावा बैंक में चार महाप्रबंधक श्री ए के बेहरा, श्री अजय निराला, श्री विजय कुमार अग्रवाल और श्री गुरदीप सिंह हैं। ये सभी अधिकारी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अधिकारी हैं और छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक में डेपुटेशन पर हैं। अब बात करते हैं स्पॉन्सर बैंक की। बैंक के स्पॉन्सर बैंक की बात करें तो इसका sponsor bank State Bank of India है। ऑनरशिप की बात करें तो इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट की हिस्सेदारी 50 परसेंट, छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट की हिस्सेदारी 15 परसेंट और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की हिस्सेदारी 35 परसेंट है। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल पैरामीटर्स की। सबसे पहले बात करते हैं सीडी रेशियो की। सीडी रेशियो है 35.69 percent, CASA deposit 70.81 percent, gross NPA 2.56 percent, net NPA 0.83 percent, CRAR 19.27 percent. Bank के आईएफएससी कोड की बात करें तो आपको बता दें छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक ने अपनी सभी ब्रांचों के लिए अलग अलग आईएफएससी कोड जनरेट कर दिए हैं। किसी ब्रांच का आईएफएससी कोड जानना है तो आप हमारी website www.indianpsubank.in पर दिए गए Article में दिए गए लिंक के जरिए छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक की सभी शाखाओं का आईएफएससी कोड जान सकते हैं। पोस्ट का लिंक आपको टॉप कमेंट या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ आपको बता दें दोस्तों, बहुत सारी ग्रामीण बैंकों में अभी भी सभी ब्रांचों के लिए एक ही आईएफएससी कोड का इस्तेमाल होता है, लेकिन छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक का प्रबंधन इस बात के लिए बधाई का पात्र है कि उसने अपनी प्रत्येक शाखा के लिए अलग अलग आईएफएससी कोड बना दिया है। इससे ग्राहकों को भी काफी सुविधा होगी। आपको बता दें आरबीआई के नियमों के अनुसार भी किसी भी बैंक की किसी भी शाखा का अपना आईएफएससी कोड होना अनिवार्य है, लेकिन अभी भी कई ग्रामीण बैंकों की सभी शाखाओं के लिए एक ही आईएफएससी कोड का इस्तेमाल होता है। यहाँ तक कि देश की सबसे बड़ी ग्रामीण बैंक बड़ौदा यूपी बैंक में भी सभी शाखाओं के लिए एक ही आईएफएससी कोड का इस्तेमाल होता है। क्या होता है आईएफएससी कोड? आईएफएससी कोड का इस्तेमाल किसी अन्य बैंक से पैसे मंगवाने के लिए होता है। बिना आईएफएससी कोड के नेफ्ट, आईएमपीएस अथवा आरटीजीएस से पैसे मंगवाना संभव नहीं है। आईएफएससी कोड एक ग्यारह कैरेक्टर का अल्फा न्यूमेरिक कोड होता है, जिसमें फर्स्ट फोर कैरेक्टर बैंक के नाम को, fifth character by default zero और लास्ट के सिक्स कैरेक्टर बैंक की शाखा को रिप्रेजेंट करते हैं। अब बात करते हैं बैंक के ग्राहकों के लिए सबसे महत्वपूर्ण service missed call alert service के बारे में। दोस्तों, छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक अपने ग्राहकों के लिए मिस्ड कॉल अलर्ट सर्विस की सुविधा भी देता है। बैंक का कोई भी ग्राहक nine two eight nine double two one five seven nine पर कॉल करके अपने खाते का बैलेंस अपने मोबाइल पर आसानी से घर बैठे प्राप्त कर सकता है। लेकिन यहाँ आपको बता दें, इस सुविधा का लाभ लेने के लिए आपका मोबाइल नंबर आपके बैंक खाते में जुड़ा होना अनिवार्य है।
अगर अभी तक आपका मोबाइल नंबर आपके खाते में लिंक नहीं हुआ है तो सबसे पहले मोबाइल नंबर को अपने बैंक खाते में लिंक कराएं, तभी आप इस सर्विस का लाभ ले पाएंगे। एटीएम से रिलेटेड कोई दिक्कत है तो एटीएम के टोल फ्री नंबर आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं। अब आपको जल्दी से मोबाइल बैंकिंग और नेट बैंकिंग के बारे में भी बता देते हैं। वर्तमान में छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक के पास मोबाइल बैंकिंग के लिए CRGB mobile banking नाम का मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन है, जिसे गूगल प्ले स्टोर से आसानी से डाउनलोड किया जा सकता है। इंटरनेट बैंकिंग का लाभ आप बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट पर मौजूद लिंक के जरिए प्राप्त कर सकते हैं। इन दोनों ही सर्विसेज के जरिए आप money transfer, balance inquiry, chequebook order, ATM block, ATM green pin और पॉजिटिव पे जैसी सुविधाओं का लाभ ले सकते हैं। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताएं। अगर वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। बैंकिंग से जुड़ी ऐसी ही खबरें पढ़ने के लिए आप हमारी website W W dot Indian P S U bank dot in पर भी जा सकते हैं और सोशल मीडिया पर सीधे जुड़ने के लिए आप हमारे Social MEDIA links के जरिए, जो कि आपको टॉप कमेंट या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे और आपकी स्क्रीन पर भी आ रहे हैं, हमसे सीधे जुड़ सकते हैं। आप अपना कोई सवाल भी सीधे हमसे पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, सत श्री अकाल, जय हिंद और आप सभी को आज़ादी के अमृत महोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं।